ASSALAMU ALAYKUM. फ्रूट सेलिंग बिजनेस करके लखपति बने। आप सबका इस्तकबाल है हमारे इस Mera Digital Coach channel में। आप हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि हम आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात ला सकें। बेल को दबाइए ताकि आप तक हमारी वीडियो पहुंच सके। जी हाँ दोस्तों, तो चलते हैं। आज आज हम बात करेंगे एक ऐसे कारोबार के बारे में जो बहुत ही ख़ास है, जिसके खाने की हमारे जिस्म को बहुत ज़रूरत होती है, जो हमारी अच्छी सेहत के लिए बहुत अहम रोल अदा करता है। जी हाँ दोस्तों, वो है फ्रूट। फ्रूट का कारोबार। फ्रूट का कारोबार में आपको एक सेब सेल करके करोड़पति कैसे बना बताता हूँ। जी हाँ दोस्तों, उसकी कहानी। जब वो कम उम्र लड़का था, काम की तलाश में जो है कि एक फैक्ट्री में काम मांगने के लिए गया तो उसे वहाँ काम नहीं दिया गया। उसे आमदनी की सख्त बहुत ज़रूरत थी। घर की जो है कि पूरी जिम्मेदारी उस पर थी। उसने सोचा कि क्यों न जो है कि सेब बेचकर जो है कि पैसा कमाए। उसने कुछ सेब ख़रीदे और घर घर जाकर जो है कि सेब सेल करने लगा। लोगों ने जो है कि उसे ठुकराया भी, मगर उसने हिम्मत नहीं हारी। वो लोगों को जो है कि बताने लगा कि वो आपको जो है कि बाज़ार की कीमत में घर पर लेकर जो है कि आएगा, सेब देगा, आपको जो है कि बाज़ार जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो लोगों को जो है कि उसकी बात समझने समझ में आने लग गई और लोग उससे जो है कि सेब ख़रीदने लगे। वो मुनाफे वाले पैसे को पैसे से जो है कि और सेब ख़रीदता और बेचता, तो वो जो है कि अपना ऐसे ही कारोबार बढ़ाता गया। वो अपना कारोबार बढ़ाता गया और वो आज कई से शो में जो है कि सेब कई देशों में जो है कि, सॉरी ये मेरे लिखने में जो है थोड़ी सी एक मिस्टेक हो गई है, मिस्टेक हो गई है, क्षमा चाहता हूँ, माफ़ कर दो। ये कई देशों में आज जो है कि वो सेब एक्सपोर्ट कर रहा है। एक बड़ी कंपनी बना दी है उसने। एक छोटे से कारोबार से जो है कि आज करोड़ों रुपये का मालिक बन गया है। कई मिलियन डॉलर उसकी जो कि कंपनी हो गई है। जी हाँ दोस्तों, socho तो दोस्तों, ये कारोबार छोटा नहीं है।
आप शुरू छोटे से करें, आप होलसेल से ख़रीदें, होलसेलर से ख़रीदें और बाज़ार में कहीं अपनी जगह बनाकर फ्रूट्स स्टॉल लगा ले या छोटा सा दुकान खोले। आप आहिस्ता आहिस्ता हर फ्रूट रखें और अच्छी किस्म का जो है कि फ्रूट रखें, ईमानदारी से काम करें, लोगों को धोखा ना दे तो लोग जो है कि आपके ही आपके ही जो है कि पास से ख़रीदेंगे। जी हाँ दोस्तों, और आपका कारोबार चल पड़ेगा। या आप कोई हॉस्पिटल के करीब में दुकान खोलें या पैसे की कमी हो तो ठेला लगाए। आप आज के जो है कि दौर में तो जो है कि ऑनलाइन फ़ी भी जो है कि फ्रूट सेल कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत बड़ी जो है कि अपॉर्चुनिटी है हमारे लिए। आज जो है कि पूरे देश में आप जो है कि ऑनलाइन सेल करके कहीं पर भी सेल कर सकते हो, जिससे जो है कि आपकी आमदनी कई गुना हो सकती है, कई गुना बढ़ जाएंगी। लोग हर मौसम में जो है कि हर फ्रूट खाते हैं। आप जो है कि मौसम के हिसाब से फ्रूट ख़रीदते ख़रीदें तो जो है कि बेहतर होगा। या आप फार्म से जो है कि फार्मर से जो है कि डायरेक्ट ख़रीदे, ख़रीद कर जो है कि होलसेल भी कर सकते हो दुकान वालों को या जो कि ठेले वालों को, और ख़ूब पैसा कमा सकते हो। एक बात का ख़याल रखें इस कारोबार में कि ये ये ख़राब होने वाली चीज़ है, इसीलिए इसे जितना जल्दी हो सके बेचना बेहतर है, बेचना ही बेहतर है, वरना नुकसान होता है। सिर्फ आपके सिर्फ आप जो कि एक केला बेचने का जो है कि भी कारोबार शुरू करोगे ना शुरुआत में छोटे से ठेला लगाकर, तो ये बहुत जल्दी खपत होने वाला फ्रूट है। इसकी सेलिंग बहुत ज़्यादा है मार्केट में और जो है कि फास्ट फास्ट सेलिंग है। ये आप कहीं पर भी जो है कि लगा सकते हो, फुटपाथ पर भी जो है कि ठेले पर भी, या ये बहुत जो है कि सेल होता है। ये एक कारोबार आप कम पूंजी से जो कि शुरू कर सकते हो। तो चले शुरू करते हैं और पैसा कमाते हैं। अगर आपने अभी तक जो कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए अभी दोस्तों। शुक्रिया।